Very good afternoon friends, आज हम हिमाचल प्रदेश जीके का सेट नंबर नाइन करेंगे। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और होपफुली आपके एग्जाम्स में अपेयर होने के ज़्यादा चांसेस हैं। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप जल्दी से इसको सब्सक्राइब कीजिए। हमारी पुरानी वीडियोज़ का भी आनंद लीजिए। और जो दोस्त H P T G T commission की तैयारी कर रहे हैं या जो भी अपकमिंग एग्जाम्स हैं, कंडक्टर भर्ती, PATWARI भर्ती, पुलिस, फॉरेस्ट गार्ड एटसेट्रा, उन सभी के लिए मास्टर वीडियो रहने वाली है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और एक वेटेज वाले हैं और कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में अपेयर हुए हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन। <clears throat> तो फ्रेंड्स, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, कुमारवाह झील किस जिले में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कुमारवाह झील आपकी मंडी जिले में है। ओके, आगे मूव करेंगे हम second question, important question again. Himachal Pradesh को उत्तराखंड की पूर्वी सीमा कौन सी नदी बनाती है? तो हिमाचल प्रदेश के साथ उत्तराखंड की पूर्वी सीमा बनाती है आपकी यमुना। और फ्रेंड्स, यमुना स्मॉलेस्ट रिवर है जो हिमाचल में बहती है, बहुत थोड़े एरिया में बहती है, इसलिए Yamuna is the right answer. आगे चलते हैं हम question number third, important question, Chandra और भागा किस स्थान पर मिलती हैं? तो फ्रेंड्स, चंद्रा और भागा आपकी तांडी में मिलती हैं। ओके, तांडी एक संगम है और हमने पुरानी वीडियोस में भी डिस्कस किया है। जो चंद्रा रिवर है उसका सोर्स है आपका चंद्रताल और जो भागा है उसका है सूरजताल, और दोनों रिवर्स आपकी तांडी में मिलती हैं। ओके, आगे मूव करते हैं। हिमाचल प्रदेश में चिनाब नदी को अन्य किस नाम से पुकारा जाता है? तो फ्रेंड्स, हिमाचल प्रदेश में चिनाब नदी का नाम है चंद्रभागा। तो चंद्रभागा का नाम जो चिनाब है वो आपका जब लाहौल स्पीति को क्रॉस करके, चंबा को क्रॉस करके जे एंड के में एंटर करती है संसारी नाला के पास, तो वहीं इसका नाम चिनाब हो जाता है। और हिमाचल में चिनाब नदी का जो अन्य नाम है वो है चंद्रभागा। ओके, आगे मूव करते हैं हम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश में बहने वाली में सतलुज नदी का वैदिक नाम क्या है? तो इसका जो वैदिक नाम है Shatudri. Option C is the right answer. Okay, आगे मूव करते हैं हम question number six, important question है। ठीक है, क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा पानी का झरना कुल्लू में नहीं है? तो फ्रेंड्स, खीर गंगा आपका डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है, वशिष्ठ आपका कुल्लू में है, मणिकरण आपका कुल्लू में है, बट ज्योरी आपका शिमला में है। ओके, तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ज्योरी। आगे मूव करते हैं, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम जो झील है वो है गोविंद सागर झील। ठीक है, जबकि जो रिवालसर झील है आपकी, ठीक है, हमारी जो पुरानी वीडियोज़ हैं लेक्स, ठीक है, उसमें हमने हर झील के बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताए हैं, तो प्लीज़ उसको आप देख लीजिए। रिवालसर झील एक ऐसी झील है जहाँ पर हिंदू, जैनिज़्म, सॉरी सिखिज़्म और बुद्धिज़्म का संगम है। तीनों धर्मों के लोग, हिंदू, सिख और बौद्ध, इस झील में जाते हैं अपनी वर्शिप करने। ओके, और जो आपकी पोंग झील है, यहाँ पर आपके माइग्रेटरी बर्ड्स, ठीक है, साइबेरियन जो बर्ड्स है वो आते रहते हैं। ठीक है, तो ये कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स थे, इनको भी आप ध्यान में रखिए। आगे मूव करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी झील मंडी जिले में स्थित नहीं है? तो फ्रेंड्स कुमारवाह, रिवालसर और कमरूनाग, ये तीनों झीलें आपकी मंडी जिले में है, जबकि नाको झील जो है वो आपकी किन्नौर में है। ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बता दूँ आपको यहाँ से। ठीक है, जो आपकी कमरूनाग झील है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, कमरूनाग झील किस जिले में है और कौन सी पंचायत में है। ठीक है, सॉरी पंचायत भी बोल लो या आप तहसील बोल लो, तो मैं तहसील में चचियोट और जिला मंडी। ओके, तो सी जो कमरूनाग में चचियोट में है, और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है नाको झील। ओके, आगे मूव करते हैं, हिमाचल की कुल्लू घाटी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो हिमाचल की जो कुल्लू घाटी है उसको देव घाटी के नाम से भी जाना जाता है ना। आगे मूव करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा नगर हिमाचल प्रदेश की कुल्लू घाटी के अंतर्गत आता है? तो फ्रेंड्स मनाली, बंजार और नगर, ये सभी कुल्लू घाटी के अंदर आते हैं। ओके, आगे मूव करते हैं, गुलारी नामक जोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले के अंतर्गत है? तो फ्रेंड्स ये लाहौल के अंतर्गत है आपका गुलारी नामक जोत। इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क कर लीजिए। आगे मूव करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी जोत कुल्लू जिले के अंतर्गत आती है? तो फ्रेंड्स सी, रसोल और गड़ू सभी कुल्लू जिले में है। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन कई बार इस तरह से भी पूछ लिया जाता है, शी, रसोल और गड़ू क्या है? ठीक है, तो फ्रेंड्स ये आपकी जोतें हैं जो कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। आगे मूव करते हैं, इंपॉर्टेंट, बसोदन दर्रा किस जिले में स्थित है? मैक्सिमम टाइम इस क्वेश्चन को पूछा गया है। तो बसोदन दर्रा आपका चंबा जिले में है। ओके, आगे मूव करते हैं, फोर्टीन्थ क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा नगर कांगड़ा घाटी के अंतर्गत नहीं आता? धर्मशाला, बैजनाथ और नूरपुर आपके कांगड़ा घाटी में, और जबकि जो भरमौर आपका चंबा में है ना। Last question, important question, Himachal Pradesh की कांगड़ा घाटी की एक महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो चित्रकला, जो कांगड़ा पेंटिंग है वो कांगड़ा घाटी की एक महत्वपूर्ण विशेषता है। और जो चित्रकला की बात कर रहे हैं तो बेसिकली यहाँ पर आपको श्री कृष्ण की पेंटिंग्स आपको मिलेंगी, और जो मेन फोकस है वो सैलिएंट फीचर्स ऑफ फेस के ऊपर दिया जाता है। ठीक है, फेस के फीचर्स को बिल्कुल अच्छी तरह से क्लैरिफाई किया गया है जो जो कांगड़ा घाटी की चित्रकला है। तो फिफ्टींथ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वह चित्रकला, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन, ठीक है। आज के इस सेशन में होपफुली आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे और एक वेटेज वाले फील हुए होंगे। अगर आपने अब तक हमारी पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ उनको देखिए, और एक लेक्स के ऊपर हमारी पुरानी वीडियो है उसको देखिए, क्योंकि वहाँ से एक या दो क्वेश्चन आपको अपने पेपर में दिखेंगे। तो फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले आप सब्सक्राइब आप कर लीजिए, अपने फ्रेंड्स को बताइए, इसको स्कैटर कीजिए। और मैं तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।